नमस्कार, मैं हूं Karan Singh और आप देख रहे हैं कृषि जागरण चैनल। आज हम बात करने वाले हैं Kadamb के पेड़ की और उसके फूल की क्या क्या खासियत है, और Kadamb के अगर आप बागवानी करते हैं या आप खेतों के मेड़ों पर लगाते हैं तो क्या लाभ होंगे उसके, और किस किस फायदे में किस किस काम में Kadamb का फूल और पेड़ और उसका फल आता है, ये सारी जानकारी आज आपको इस वीडियो से मिलने वाली है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखें।
ये जो वृक्ष आपको दिख रहा है ये Kadamb का वृक्ष है और इसमें फल भी लगते हैं, फूल भी आता है तो फल भी लगते हैं इसमें। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि Kadamb का पेड़ काफ़ी बड़ा पेड़ होता है और अगर हम बात करें तो सनातन धर्म में, हिंदू धर्म में Kadamb के पेड़ का एक विशेष महत्व है। कारण उसके कई एक हैं कि कथाओं में भी इसका मान्यता दी गई है, रामायण में भी इसकी मान्यता दी गई है। Kadamb अपने आप में कई गुणों से भरपूर माना जाता है और अक्सर इसी वृक्ष पर जो है कई मायने में इसको देखा जाए तो लोग इसको रामायण से भी जोड़ते हैं और इसके लिए वृक्ष में देवतुल्य भी लोग मानते हैं कि देवों का भी निवास इस वृक्ष पे होता है। तो वहीं कहीं ना कहीं देखा जाए तो इसका फल भी काफी फायदेमंद साबित होता है। इसके फल या फूल ही नहीं बल्कि ये पूरा वृक्ष स्वास्थ्य के लिए एक जादू से कम नहीं है। जी हाँ, खांसी, जुकाम, बुखार, अन्य मौसमी बीमारियों से निपटने के लिए रामबाण सिद्ध होता है। वहीं आपको बता दें, डायबिटीज के मरीजों के लिए भी Kadamb के पत्ते जीवन वृक्ष साबित होते हैं। ये गंभीर बीमारियों से निजात दिलाने, इनके संक्रमण को रोकने के लिए भी आ, काम करता है। आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल औषधि के रूप में किया जाता है। वहीं दोस्तों आपको बता दें, वेदों पुराणों में भी इस वृक्ष का नाम बहुत आया है। फूलों का इसके उल्लेख किया गया है वेद पुराणों में। ऐसे में इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको बताएंगे कि Kadamb के फल, फूल, पत्ते और छाल के स्वास्थ्य से संबंधित क्या लाभ हैं, वहीं किस प्रकार से Kadamb का ये पेड़ जो है आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। इसके फल का उपयोग भी आप जान सकते हैं। Kadamb का जो पेड़ है, इस पे जो फल लगता है वो प्राचीन काल से ही अपने चमत्कारी गुणों के लिए माना जाता है। पुराने समय में लोग इसकी छाल का इस्तेमाल घाव भरने के लिए किया करते थे। इसके पत्तों में घाव भरने वाले सभी गुण मौजूद होते हैं जो आपके घाव को जल्दी भरने में मदद करता है। इसके लिए आप Kadamb की पत्तियों का लेप बनाकर प्रभावित क्षेत्र पर लगा सकते हैं। ऐसा करने पर दो से तीन दिन में आपका घाव पूरी तरह से ठीक होने लगता है और धीरे धीरे घाव का निशान भी खत्म हो जाने लगता है। वहीं साथियों, Kadamb के फूल का, फल का और भी उपयोग है। अगर फंगल इन्फेक्शन का काम कहीं है शरीर में, त्वचा रोगों का इस्तेमाल त्वचा रोगों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आयुर्वेद में बताते हैं कि किस तरह से Kadamb का पेड़ किसी जादुई छड़ी से कम नहीं है। प्राचीन काल में त्वचा रोगों के उपचार करने के लिए भी इस पेड़ का अर्क निकाल कर उसका इस्तेमाल किया जाता था। तो इस प्रकार से देखा जाए तो Kadamb एक पेड़ है, लेकिन इसके फल और फूल कई मायने में फायदेमंद साबित हो सकते हैं।